आज मैं बनाऊंगी भीगे हुए मूंग के डाल का एक हल्दी स्नैक्स इसको आप ब्रात में भी खा सकते हैं इसको तयार करने का तरीका भी बहुत आसान है नमस्कार भूमिच की चैनल लाइक टाइल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है अगर आपने सब्स्राइब नहीं क लग दिया था मैंने चार से पांच घंटा के लिए यह देखिए अच्छे से भीगाने के बाद इसको मैं दो तिन पानी में वास कर लिया है धो कि इसको इसका पानी युह है ड्रेन कर लिया है और इसका छिलका में नहीं निकाला है क्योंकि यह जो छिलका रहता है ना इसमे भाव जबनावार हैं मैं चोछे सुखाने की लिए जाए इसके बाद करोग में था समय कुन हको दूब दो कर दो ऌकथ में मस्क्राइब मर के लिया है अगर आप चाहे तो इसमें केला या फिर अनार के दाने भी ले सकते हैं और इसमें मैंने कुछ ड्लायफ ट्रस लिया है बादाम काजु और किस्मिस क्शे चे का मात्रा कम ले रही हूं क्यों कि मैंने परेस अंगुर लिया है इसलिए अगर आपको ज्यादा पसंद है तो थोड़ा ज्यादा भी डाल सकते हैं इसमें किसमिस अभी इन सभी को हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से अभी मैं इसमें डालूंगी नारियल का कसा हुआ नारियल इसमें कदुकस किया हुआ नारियल एक कॉप डालेंगे और इसको फिर से हम मिक्स करेंगे यह बहुत टेस्टी होता है आप चाहे बच्चे को दे सकते हैं या फिर बड़े नो ओयल वाला जो स्नैक्स है यह वाला यह एकदम टेस्टी और हेल्दी स्नैक्स होता है तो अच्छे से इसको मिक्स कर लीजिए तो अभी देखें कितना आसान है इसको बनाना अभी हम इसमें डालेंगे लगभग एक चमबच में एक टेबल स्पून जो है चीनी डाल रही हूं उसमें आप चाहे तो इसमें गूर का पावडर या फिर गूर इस्तव कर सकते हैं इसमें चीनी डालके अच्छे से मिक्स कर देना है अभी देखिए तयार है हमारा स्नैक्स आप इसको ब्रेक फास्ट में खा सकते हैं या पिर ब्रत में भी बना करके खा सकते हैं अभी इसी तरह से इसको बना के हम सौर्व कर लेंगे देखिए कितना अच्छा बन और आपका जो स्नैक्स से कैसा बना है मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और दूसरे रास रेचिप बगार रहने के लिए उपर आरे पेज बार या फिर डेक्स बॉक्स में चेक कर सकते हैं थैंक यू